हम सभी ने ब्लेड का इस्तिमाल तो किया होगा शेविन के दोरान या हेर कटिक के दोरान इसका इस्तिमाल एक आम बात है लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि ब्लेड के बीच में बनाया गया आकार किस काम आता है और हमेशा ब्लेड इसी डिजाइन की क्यों बनती है यह बात 1904 की है जब जिलेट कमपनी ने पहला ब्लेड लॉंच किया था, एक दोधारी ब्लेड था जिसमें काफी पैनापन था, हाला कि जिलेट ने अपने रैजर में कई बदलाव किये, लेकिन कमपनी ने भी उस हिसाब से ब्लेड में बदलाव कर दिये, इस अजीब तरीके के डिजाइन के पीछे एक कारण यह भी था, कि जो ब्लेड बनाया गया था, वह 0.2 mm का था, और इतना पतला होने की वजह से अगर इसे बीच में से इस आकार का डिजाइन ना दिया जाता तो यह हलका सा भी इस्तिमाल करने पर तूट सकता था, इसको फ्लेकसिबिलिटी प